दोस्तों आप सभी का Only Topstudy में स्वागत है। आज की वीडियो में हम कवर करेंगे विज्ञान के 35 अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो कि परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिए और 35 में से यानी कि इस पूरे टेस्ट में आप लोग कितना स्कोर कर पाते हैं, अपना स्कोर दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और देखिए, अगर आप लोग Topic Wise पूरा GK Science करंट अफेयर को कवर करना चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखिएगा ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप एक भी दिन की वीडियो को मिस ना करें। वीडियो पसंद आए दोस्तों लाइक करना, अपने सभी दोस्तों को शेयर करना, ग्रुप्स में शेयर करना। और आप दोस्तों ये PDF Download करके GK और Science की पूरा कोर्स कवर कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो को। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मानव शरीर में औसत ऑक्सीजन का तत्व कितना प्रतिशत होता है? आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आपको हर एक क्वेश्चन के लिए दोस्तों 3 सेकंड दिए जाएंगे ताकि आप उस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकें। तो पहले क्वेश्चन का आंसर आप लोगों ने दोस्तों यहाँ पर ल-, आ, कमेंट बॉक्स में बता दिया होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 50%। देखिए एक्चुअल में दोस्तों जो ऑक्सीजन का परसेंटेज होता है वो 50 से 60% होता है, ठीक है ना, 50 से 65% सॉरी। तो इसके बीच में जो भी आपको ऑप्शंस मिलेंगे आप लोग ध्यान रखिएगा। अगर पू-, पूछा जाए कार्बन का प्रतिशत कितना होता है तो कार्बन दोस्तों 18.5%, हाइड्रोजन कितना होता है 9.5%, ठीक है, नाइट्रोजन कितना होता है 3.5%। तो ये चीज़ें आप लोगों को दोस्तों याद रखनी है। बिल्कुल कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। एक ही क्वेश्चन में दोस्तों इसी प्रकार इमेज के थ्रू मैं आपको बहुत सारे क्वेश्चन कवर कराने वाला हूं। तो पूरी वीडियो को देखने के बाद में कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा अपना स्कोर। दूसरा क्वेश्चन है, मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है दोस्तों। मनुष्य जो है वो लोहा किससे, अ, प्राप्त करता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पालक से, यानी कि बी दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर रहेगा। तो ये आपको याद रखना है। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्न में से कौन सी गैस वायु को प्रदूषित नहीं करती है? ध्यान से समझते हुए दोस्तों आंसर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। निम्न में से कौन सी गैस वायु को प्रदूषित नहीं करती है? मेरे प्यारे दोस्तों वो सभी गैस जो वायु को प्रदूषित करती है मैंने यहाँ पर लिखी है, ठीक है। तो इनमें से कौन सी नहीं है? CO2, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। I hope कि आप लोगों ने भी यही आंसर कमेंट बॉक्स में बता दिया। अगला क्वेश्चन दोस्तों, 80% से अधिक सेल में पाए जाने वाला पदार्थ कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 80% से अधिक जो हमारी सेल्स होती हैं दोस्तों उसमें 80% से अधिक पाए जाने वाला पदार्थ कौन सा है? फटाक से आप कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिए। बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा पांचवे का जल, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको दोस्तों हमारा ये कॉन्सेप्ट पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपने ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर कर दिया करें। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 6 भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मनुष्य की त्वचा सबसे मोटी होती है।
देखिए मनुष्य, मनुष्य की दोस्तों जो त्वचा होती है वो सबसे मोटी होती है, कहाँ से? बिल्कुल सही है, तलवे पर, यानी कि ये जो वाला पार्ट होता है हमारा दोस्तों, ये सबसे मोटा पार्ट होता है हमारा स्किन का, तो ये आपको याद रखना है और कभी भूलेंगे नहीं क्योंकि इमेज के साथ में मैं आपको इसीलिए पढ़ाता हूँ। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, मेंढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो मेंढक के हृदय में दोस्तों कितने कक्ष होते हैं? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया होगा यहाँ पर, अरे वाह बिल्कुल सही है, तीन होते हैं दोस्तों, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन का, यही आंसर किया होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्नलिखित में से कौन एक वाहन प्रदूषण का भाग नहीं है? तो जल्दी से आंसर बता दी बता दीजिए दोस्तों कमेंट बॉक्स में कि निम्नलिखित में से कौन एक वाहन प्रदूषण का भाग नहीं है। तो आठवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा एच टू, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए हो जाएगा। बाकी ये तीनों जो हैं दोस्तों ये वाहन प्रदूषण के भाग हैं, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? तो देखिए आपके पास चार ऑप्शन है दोस्तों, आंसर बता दीजिए किस रूप में जो प्रदूषण की समस्या है दोस्तों वो नहीं होती है। तो नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सौर ऊर्जा में। देखिए सौर ऊर्जा में कोई भी प्रदूषण की समस्या नहीं होती है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा नौवे का। I hope कि आप लोगों ने भी यही आंसर लगाया होगा। दोस्तों दसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? तो देखिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना दोस्तों, इस प्रकार से जब Exam में क्वेश्चन पूछा जाता है तो कई बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है ना। तो निम्नलिखित में कौन ध्वनि सॉरी अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? तो आप लोग यहाँ पर दोस्तों क्या आंसर लगाने वाले हो जल्दी से बताइए, मैं जानना चाहता हूँ दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या लगाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों जेट उड़ान, यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो डी रहेगा और कई स्टूडेंट ने इसमें आंसर गलत कर दिया होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, केंचुए में कितनी आंखें होती हैं? देखिए केंचुए में कितनी आंखें होती है दोस्तों, ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा। बिल्कुल सही है, देखिए केंचुए में कोई भी आंखें नहीं, नहीं होती, यानी कि कोई नेत्र नहीं होती है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्यारहवां क्वेश्चन, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, बिच्छू का विष कहाँ पर होता है? देखिए बिच्छू जो होता है इसका जो विष होता है दोस्तों वो कहाँ पर होता है, इसके किस पार्ट में होता है? तो बारहवें क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, इसके डंक में होता है, ठीक है, यानी कि ये, ये वाला जो पार्ट होता है ना इसमें होता है। तो राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है। देखिए टेस्ट इसीलिए होता है दोस्तों कि कुछ बहुत बेसिक से क्वेश्चन, कुछ थोड़े से अलग से क्वेश्चन, आपका स्कोर ओवरऑल कितना रहता है जैसे Exam होता है, तो इसीलिए मैं टेस्ट ले रहा हूँ कि आप लोग अपना स्कोर जरूर कमेंट बॉक्स में बता सकें। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, मानव शरीर का सामान्य तापमान जो होता है दोस्तों वो 37 डिग्री सेल्सियस होता है, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कैप्सूल का आवरण बना होता है।
कैप्सूल होता है दोस्तों, कैप्सूल के अंदर तो होती है दवाई, बट ये जो बाहर वाला पार्ट होता है ना कैप्सूल का, ये किस चीज़ का बना होता है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर 14 का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? कैप्सूल का आवरण जो बना होता है दोस्तों वो स्टार्च का बना होता है, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 14 का, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, शहद का प्रमुख घटक है। शहद का प्रमुख घटक है दोस्तों, पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर जल्दी से बता दीजिए। इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रुक्टोज, बिल्कुल सही है, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 15 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है। तो सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान दोस्तों इनमें से कौन सा करेगा? कार्बोहाइड्रेट या प्रोटीन या विटामिन या खनिज लवण। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 16 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट, यानी कि दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, एस्कोर्बिक अम्ल है। तो एस्कोर्बिक अम्ल क्या है दोस्तों? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आंसर बताइएगा। आप सभी को पता ही होगा दोस्तों, ये एक विटामिन है। कौन सा विटामिन है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ये एस्कोर्बिक दोस्तों अम्ल जो है, यानी कि एस्कोर्बिक किसका वैज्ञानिक नाम है, किस विटामिन का वैज्ञानिक नाम है, बहुत बार कवर करा चुका हूं, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, दांतों से खून का गिरना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? देखिए कई लोगों को दोस्तों दांतों से खून आता है, ठीक है, तो ये किस विटामिन की कमी के कारण आता है? तो 18वें क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह आपका हो जाएगा विटामिन सी की कमी के कारण, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 18 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, मनुष्य में मेरुदंड में कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? जोड़ी की अगर बात की जाए तो कितनी निकलती है दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? 19 का राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा आपका। दोस्तों इस क्वेश्चन को बड़े ही ध्यान से आंसर करना है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 31, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा और ये बिल्कुल सही आंसर है, इसको कोई भी आप लोग गलत मत समझिएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है दोस्तों, हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में CO2 की मात्रा लगभग कितनी होती है? तो जल्दी से आंसर बताइएगा दोस्तों, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसीलिए बोलता हूँ कि पूरा टेस्ट लगाया करें, पूरी वीडियो देखा करें। हर एक क्वेश्चन दोस्तों जो वीडियो के एंड तक जाते जाते आपको मिल जाएगा, उससे बेस्ट पार्ट कुछ नहीं होगा। तो बीसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चार प्रतिशत, यानी कि ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्नलिखित में से कौन सा एक हार्मोन है? तो निम्नलिखित में से दोस्तों कौन सा एक हार्मोन है? इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इंसुलिन दोस्तों एक हार्मोन है, यानी कि C is the right answer, ये आपको याद रखना है।
दोस्तों बाईसवां क्वेश्चन है, कौन सा कांच लेंस के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है? तो कौन सा कांच है दोस्तों जो लेंस के लिए प्रयुक्त किया जा सकता है? तो बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही आंसर किया आप लोगों ने, फ्लिंट कांच दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो बाईसवें का सही उत्तर ऑप्शन ए रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, आवाज की तीव्रता की इकाई कितनी होती है? आवाज की तीव्रता की इकाई दोस्तों, सॉरी, आवाज की तीव्रता की जो इकाई है वो हम ऑप्शन सी हो जाएगा, डेसिबल में मापते हैं, यानी कि right answer is option C. ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हमारे हृदय का औसतन वजन होता है। देखिए ये बड़ा ही इजी क्वेश्चन हो गया, बट इसको ना आप करते हो गलत कई बार, क्योंकि ऑप्शंस के अकॉर्डिंग कई बार इसको करना होता है। देखिए 350 ग्राम करीब कई बार आपको मिल जाएगा ऑप्शन में, कई बार 300 ग्राम मिल जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से, और कई बार इससे ऊपर नीचे भी मिल जाता है। तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपको आंसर करना होता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? 340 ग्राम हो जाएगा, ठीक है। 350 ग्राम ना मिले तो 340 ग्राम आपका राइट आंसर रहेगा। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। 24 का राइट आंसर इज ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पेंडुलम घड़ी की सॉरी ऋतु में अक्सर तेजी से चलती है, यानी कि किस ऋतु में दोस्तों तेजी से चलती है? गर्मी में, शीत में या बरसात में या वर्षा में? तो 25वें क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा शीत में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो 25वें का राइट आंसर आपका बी रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, मोटर कार की साइड मिरर के रूप में उप, उपयोग होता है दोस्तों, कौन सा जो दर्पण होता है वो कौन सा उपयोग होता है? तो 26वें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, मोटर कार की साइड मिरर के रूप में उपयोग होता है दोस्तों आपका उत्तल दर्पण, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 26 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है कि कार की बैटरी में जिस बैटरी का संचालन के रूप में प्रयोग होता है वह है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए। 27वें का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बिल्कुल सही है, राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा सल्फ्यूरिक एसिड, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 27 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, रंगीन टेलीविजन में किस रंग का प्रयोग नहीं होता है? ये ध्यान से देखिएगा दोस्तों, रंगीन टेलीविजन में किस रंग का प्रयोग नहीं होता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका अट्ठाईसवें का डी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। काले रंग का कहीं भी उपयोग नहीं होता है दोस्तों जब रंगीन टेलीविजन बनता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है कि निम्न में से कौन सी गैस वायुमंडल में अम्लीय वर्षा की उत्तर, उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया होगा इस क्वेश्चन का दोस्तों, राइट आंसर एस टू हो जाएगा, यानी कि D is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्लोरोफिल की संरचना में कौन सा पोषक तत्व शामिल है? तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों? तीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा मैग्नीशियम, यानी कि D is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गेहूं का खाया जाने वाला भाग कौन सा होता है? गेहूं का खाया जाने वाला भाग दोस्तों होता है आपका ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर रहेगा। ठीक है, तो राइट आंसर इज बी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, शहद में मुख्यतः होता है, तो शहद में मुख्यतः क्या होता है दोस्तों? बत्तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर क्या है? कार्बोहाइड्रेट, यानी कि दोस्तों राइट आंसर बी रहेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, कई स्टूडेंट इसको गलत कर देते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है, क्लोरोफॉर्म का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? तो क्लोरोफॉर्म का जो उपयोग है दोस्तों वो किस रूप में किया जाता है? तैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, निषेचक, यानी कि दोस्तों राइट आंसर आपका बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हृदय है तथा उसकी बीमारी के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो आपको बताना है हृदय तथा उसकी बीमारी के अध्ययन को क्या कहते हैं। तो चौंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा, बिल्कुल सही है, कार्डियोलॉजी, यानी कि ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर ए राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से रेड लेड है, तो ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे दोस्तों। पैंतीसवें क्वेश्चन में आप लोगों के लिए छोड़ देता हूं, इस क्वेश्चन का आंसर हर एक स्टूडेंट को कमेंट बॉक्स में बताना है। ऑलराइट मेरे प्यारे दोस्तों, ये था हमारा पूरा टेस्ट। अब आपको बताना है पैंतीस में से आप लोगों ने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए हैं, और अगर आप चाहते कि इस प्रकार के और भी टेस्ट लेके आ जाएं तो प्लीज़ आप हर एक स्टूडेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, क्योंकि अगर आप लोग कमेंट नहीं करेंगे तो मुझे नहीं पता चलेगा कि ये टेस्ट आपको अच्छा लगा बुरा लगा। तो इस प्रकार से अगर और भी टेस्ट आप चाहते हैं, Topic Wise जो हमारी वीडियोज़ है दोस्तों वो कंटिन्यू रहेगी, बट बीच बीच में टेस्ट की वीडियो मैं सोच रहा हूँ लेके आता रहूँ ताकि आपकी जो प्रैक्टिस है वो दोस्तों बनी रहे। और आप ये दो हमारी PDF Download करके कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए, आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। Thank you so much, bye bye everyone. Please like share कर देना भाई, टेक केयर।